तेरह दिसंबर यानी कि कल Madhya Pradesh और छत्तीसगढ़ में शपथ ग्रहण समारोह होना है, ये अब तय हो गया है। Madhya Pradesh में सुबह साढ़े ग्यारह बजे भोपाल में, वहीं छत्तीसगढ़ में शाम चार बजे रायपुर में ये होगा शपथ ग्रहण समारोह और दोनों ही समारोह में प्रधानमंत्री मोदी शामिल होंगे। तो Madhya Pradesh हो, राजस्थान हो, छत्तीसगढ़ हो, इस बार विधानसभा चुनाव में स्पष्ट बहुमत के साथ BJP आई है और अब यहां पर शपथ ग्रहण समारोह होने जा रहा है। कल Madhya Pradesh में शपथ ग्रहण समारोह होगा, जिसमें आप तस्वीरों में देख सकते हैं ये पूरे के पूरे जो कार्यक्रम है, अब कल होगा शपथ ग्रहण समारोह। छत्तीसगढ़ में शाम चार बजे होगा ये शपथ ग्रहण समारोह, जिसमें दोनों ही समारोह में बताया जा रहा है प्रधानमंत्री मोदी शामिल होंगे। Madhya Pradesh में मोहन यादव बतौर मुख्यमंत्री पद जो जो है बतौर मुख्यमंत्री शपथ लेंगे। वहीं छत्तीसगढ़ में विष्णुदेव साय उस कम राज्य की कमान संभालने जा रहे हैं। हमारे साथ प्रशांत हमारे सहयोगी जुड़ रहे हैं। प्रशांत, दोनों ही जगह का अब तय हो गया है वक्त शपथ ग्रहण समारोह। बताएं कि यहाँ मुख्यमंत्री के साथ साथ और कौन कितने मंत्री शपथ ले सकते हैं?
जी देखिए, ये अभी तो साफ नहीं है कि कितने मंत्री शपथ शपथ लेंगे। दोनों ही राज्यों में चूंकि दो दो डिप्टी चीफ मिनिस्टर भी बनाए गए हैं तो संभवतः वो भी मुख्यमंत्री के साथ शपथ लेंगे। लेकिन मैं ये अब कंफर्म हो गया है कि सुबह साढ़े ग्यारह बजे भोपाल में और शाम को चार बजे छत्तीसगढ़ में रायपुर में दोनों ही राज्यों की सरकारें शपथ लेंगी और दोनों ही कार्यक्रमों में प्रधानमंत्री शिरकत करेंगे। देखिए, प्रधानमंत्री आमतौर पर ये परिपाटी अब हो गई है कि जब भी BJP की सरकार बनती है किसी भी राज्य में तो प्रधानमंत्री आमतौर पर वहां शपथ ग्रहण समारोह में जाते हैं। लेकिन इन दोनों राज्यों का बहुत बड़ा पॉलिटिकल मैसेज भी है। एक राज्य में आप जानती हैं वहाँ आदिवासी समाज के विष्णुदेव साय को मुख्यमंत्री बनाया गया है, तो दूसरी तरफ Madhya Pradesh में ओबीसी समाज से आने वाले मनोज यादव को मुख्यमंत्री बनाया गया है। तो निश्चित तौर पर प्रधानमंत्री जो जाने जाते हैं राजनीतिक संदेशों को लेकर जिस तरह से वो देते हैं, तो यहाँ पर भी दोनों ही शपथ ग्रहण समारोह में वो जाएंगे। और निश्चित तौर पर न केवल प्रधानमंत्री बल्कि सूचना ये भी है कि गृहमंत्री अमित शाह भी और जितने टॉप लीडर हैं BJP के, चाहे वो राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा हों या अन्य कुछ और वरिष्ठ नेता, वो सभी इन दोनों समारोह में शिरकत करेंगे। तो अब आप समझ सकती हैं इंतज़ार अब केवल राजस्थान का रहेगा। आज राजस्थान में संभवतः शाम तक मुख्यमंत्री के नाम का ऐलान हो जाएगा और फिर वहाँ पर जब शपथ ग्रहण समारोह होगा तो संभवतः प्रधानमंत्री वहाँ भी जाएंगे। तो प्रधानमंत्री दोनों ही जगह जाकर एक राजनीतिक संदेश देने की कोशिश करेंगे।
राजनीतिक संदेश देने की कोशिश करेंगे। और प्रशांत, यहाँ पर जो नाम भी यहाँ पर सिलेक्ट हुए हैं, चाहे मोहन यादव की बात करें, चाहे विष्णुदेव साय की बात करें, तो 2024 को लोकसभा चुनाव को भी मद्देनजर रखा गया है। एक ओबीसी नेता हैं, एक आदिवासी नेता हैं, और अब राजस्थान में भी शायद क्या कुछ ऐसा सरप्राइज एलिमेंट आपको लग रहा है देखने को मिल सकता है, जैसे इन दो राज्यों में नामों के चुनाव में हमने देखा?
जी बिल्कुल, सरप्राइज एलिमेंट ही अब बल्कि मुझे लगता है कि देखने को मिलना चाहिए। दो राज्यों में जिस तरह से अचानक एक नाम उभरा और उनको मुख्यमंत्री बना दिया गया। यहाँ पर देखिए, आप जो ओबीसी की चर्चा कर रही हैं, मध्य प्रदेश में मनोज यादव ओबीसी समाज से तो आते ही हैं, वो यादव समाज से भी आते हैं और उसका एक बहुत बड़ा वो बेहद अहम है ये भी, क्योंकि मध्य प्रदेश का पड़ोसी राज्य है उत्तर प्रदेश और उसके बगल में बिहार है, जहाँ पर दो प्रमुख पार्टियाँ हैं जो जो यादव यादवों की राजनीति करती हैं, चाहे मध्य उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव की समाजवादी पार्टी हो या राष्ट्रीय जनता दल बिहार में हो। तो ये ओबीसी के अलावा ये भी काफ़ी अहम है और इस पर हम लोगों को नज़र रखनी चाहिए कि मनोज यादव यादव समाज से आते हैं और इसका असर संभवतः विधानसभा चुनाव तो अभी काफ़ी दूर है, लेकिन लोकसभा चुनाव में जैसा आपने जिसकी बात की उसमें ज़रूर पड़ेगा, उत्तर प्रदेश में भी और बिहार में भी।
बहुत बहुत शुक्रिया इस पूरी जानकारी के लिए। तो साढ़े ग्यारह बजे का वो वक्त होगा मध्य प्रदेश भोपाल में, जहां सीएम पद की शपथ लेंगे।